नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, पुराणों के अनुसार कामनाओं को पूर्ण करने वाली एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी का व्रत करने से मनुष्य की मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। भगवान vishnu की अनुकंपा से सभी कष्ट समाप्त होते हैं और मनुष्य की कामनाएं पूर्ण होती है। इस एकादशी का व्रत अत्यंत सरल है, जिसे कोई भी मनुष्य कर सकता है। vishnu पुराण के अनुसार राम नवमी के बाद जो पहली एकादशी आती है, वह सभी सांसारिक इच्छाओं को पूर्ण करने वाली होती है। मन में किसी दुर्लभ वस्तु की कामना रखकर भी अगर कोई मनुष्य प्राणी इस एकादशी के व्रत को करता है तो वह दुर्लभ वस्तु तीनों लोकों में कहीं पर भी हो तो वह उसे प्राप्त हो जाती है, इसमें संशय नहीं है। इस वर्ष कामदा एकादशी का व्रत एक अप्रैल को रखा जाएगा। एकादशी तिथि था आरंभ एक अप्रैल सुबह एक बजकर अट्ठावन मिनट को होगा और इसकी समाप्ति दो अप्रैल सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट को होगी। शास्त्रों में कामदा एकादशी के दिन किए जाने वाले महत्वपूर्ण उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से दुख दरिद्रता समाप्त हो जाती है और अक्षय धन की प्राप्ति होती है। मां lakshmi को प्रसन्न करने के लिए इस दिन विशेष उपाय अवश्य करने चाहिए। आइए जानते हैं मनुष्य को कामदा एकादशी का व्रत कैसे करना चाहिए और दरिद्रता को दूर करने और धन की प्राप्ति के लिए कौन से आसान से उपाय करने चाहिए। इस दिन भगवान vishnu और मां lakshmi की विशेष कृपा पाने के लिए स्वस्तिक का उपयोग अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, स्वस्तिक अत्यंत प्राचीन काल से भारतीय संस्कृति में मंगल का प्रतीक माना जाता रहा है। इसीलिए किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले स्वस्तिक का चिन्ह अंकित करके उसका पूजन किया जाता है। स्वस्तिक का शब्द तीन अक्षरों से बना हुआ है। इसमें सु का अर्थ होता है अच्छा, अस का अर्थ होता है अस्तित्व और क का अर्थ होता है कर्ता। इस प्रकार से स्वस्तिक शब्द का संपूर्ण अर्थ होता है अच्छा अथवा मंगल करने वाला। स्वस्तिक में एक दूसरे को काटती हुई दो सीधी रेखाएं होती हैं जो आगे चलकर मुड़ जाती हैं। इसके बाद भी ये रेखाएं अपने सिरों पर थोड़ी और आगे की तरफ मुड़ी होती हैं। स्वस्तिक की यह आकृति दो प्रकार की हो सकती है। प्रथम स्वस्तिक, जिसमें रेखाएं आगे की ओर इंगित करती हुई हमारे दाईं ओर मुड़ती हैं, इसे स्वस्तिक कहते हैं और यही शुभ चिन्ह है जो हमारी प्रगति की ओर संकेत करता है। दूसरी आकृति में रेखाएं पीछे की ओर संकेत करती हुई हमारे बाईं ओर मुड़ती हैं, इसे वामावर्त स्वस्तिक कहते हैं।
भारतीय संस्कृति में इसे अशुभ माना जाता है। ऋग्वेद की ऋचा में स्वस्तिक को सूर्य का प्रतीक माना गया है और उसकी चार भुजाओं को चार दिशाओं की उपमा दी गई है। कुछ ग्रंथों में स्वस्तिक को ब्रह्मांड का प्रतीक चित्र माना गया है। उसके मध्य भाग के बिंदु को भगवान vishnu की कमल नाभि कहा जाता है और रेखाओं को ब्रह्मदेव के चार मुख, चार हाथ और चार वेदों के रूप में निरूपित किया गया है। मंगलकारी प्रतीक चिन्ह स्वस्तिक अपने आप में विलक्षण है। यह मांगलिक चिन्ह अनादिकाल से संपूर्ण सृष्टि में व्याप्त रहा है। विघ्नहर्ता गणेश जी की उपासना में तथा धन, वैभव और ऐश्वर्य की देवी मां lakshmi के साथ भी शुभ लाभ तथा स्वस्तिक की पूजा की परंपरा है। इसे भारतीय संस्कृति में विशेष स्थान प्राप्त है। इसीलिए जातक की कुंडली बनाते समय या कोई मंगल तथा शुभ कार्य करते समय सर्वप्रथम स्वस्तिक को ही अंकित किया जाता है। कामदा एकादशी के दिन स्वस्तिक का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। एकादशी के दिन घर के मुख्य द्वार पर चंदन से स्वस्तिक का चिन्ह अवश्य बनाएं। आप चावल और कुमकुम की सहायता से भी स्वस्तिक बना सकते हैं तथा चावल और हल्दी के घोल से स्वस्तिक बनाना भी शुभ माना गया है। इससे घर के वास्तुदोष दूर होते हैं। यदि सिंदूर में घी मिलाकर स्वस्तिक बनाया जाए तो ये और भी अधिक शुभ फल प्रदान करता है। इससे घर में सुख समृद्धि का वास होता है। पुराणों में कहा गया है, जिस घर के मुख्य द्वार पर स्वस्तिक का चिन्ह होता है, उस घर पर किसी भी तंत्र मंत्र का अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों, स्वस्तिक को हर दिशा से देखने पर वह एक ही समान लगता है, इसीलिए यह चारों दिशाओं से घर की रक्षा करता है। अगर जीवन में बहुत परेशानी हो तो एकादशी के दिन तांबे या चांदी का स्वस्तिक अभिमंत्रित करके घर की चौखट पर लगवा दें। बाजार में अलग अलग साइज के स्वास्तिक मिल जाते हैं। उसे लाकर पहले अपने पूजा घर में रखकर उसकी पूजा करें। इससे घर में स्थिर lakshmi का वास हो जाता है। लेकिन सबसे अच्छा है कि आप सिंदूर में घी मिला करके या फिर चावल और हल्दी के घोल से स्वस्तिक बना दें। घर के मुख्य द्वार पर स्वस्तिक बनाते हैं तो ज्यादा बड़ा मत बनाइए। आप स्वस्तिक तीन या चार अंगुल का बनाइए, यह उत्तम रहेगा। यदि आपके घर के सामने कोई पेड़ है अथवा बिजली का खंभा है तो इससे द्वार वेध निर्माण होता है। इनकी छाया घर पर पड़ने से वास्तुदोष निर्माण होते हैं। इस वास्तुदोष को खत्म करने के लिए घर के मुख्य द्वार पर स्वस्तिक बनाना चाहिए। स्वस्तिक के चिन्ह का प्रयोग खासकर पूजा के दौरान करना उत्तम फलदायी होता है।
एकादशी तिथि पर आप थाली में अथवा चौकी पर स्वस्तिक बनाकर उस पर भगवान की मूर्ति को स्थापित करें। इससे पूजा का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है। आप चाहें तो घर के मंदिर में इष्ट देवता के पास स्वस्तिक का चिन्ह रख सकते हैं। कामदा एकादशी के दिन अपने घर के मुख्य द्वार की दहलीज के दोनों तरफ स्वस्तिक का चिन्ह बनाकर उसकी पूजा करें। उस स्वस्तिक पर चावल की ढेरी बनाए और एक सुपारी अवश्य रखे। ऐसा करने से घर में धन संपत्ति का आगमन होता है और कार्यों में सफलता मिलती है। एकादशी के दिन तुलसी के कुंडे पर भी स्वस्तिक का चिन्ह अवश्य बनाएं। इससे शुभ ऊर्जा घर में संचारित होती है और तुलसी की पूजा का फल कई गुना अधिक प्राप्त होता है। कामदा एकादशी के दिन जल में तुलसी पत्र डालकर स्नान करना श्रेष्ठ फलदायक होता है। ये सभी तीर्थों में स्नान करने के समान पुण्य प्रदान करता है। कामदा एकादशी के दिन आप अपने पूजा घर में एक थाली में कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं और उस पर थोड़े से चावल और सुपारी रखें और इस थाली को 21 दिन तक पूजा घर में ही रहने दे। उसके बाद इस सुपारी को गणेश जी की मूर्ति के पास रख दे। इस उपाय से आपके धन में हजार गुना अधिक वृद्धि होती है। यदि आप पर पितृदोष है अथवा आप अपने पितरों की कृपा पाना चाहते हैं तो इसके लिए घर के मुख्य द्वार के बाहर गोबर से स्वस्तिक बनाना चाहिए। इससे घर में सुख शांति बनी रहती है और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कामदा एकादशी के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा का भी विधान किया गया है। एकादशी के दिन अगर आप पीपल के पेड़ की जड़ में जल और तिल चढ़ाते हैं तो भगवान vishnu की कृपा आपको प्राप्त होती है। एकादशी के दिन पीपल में भगवान vishnu का वास होता है। पीपल को जल चढ़ाने से व्यक्ति के मान सम्मान और धन संपत्ति में वृद्धि होती है। अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो उस मनोकामना की पूर्ति के लिए आप एक विशेष उपाय कर सकते हैं। ऐसे में एकादशी के दिन आप आसपास के किसी भी मंदिर में जाकर मंदिर की दीवार पर सिंदूर से उल्टा स्वस्तिक बना दे। मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना भगवान से करें। वह मनोकामना अवश्य पूर्ण हो जाएगी और जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो फिर से उस मंदिर में जाकर उसी स्थान पर सीधा स्वास्तिक बनाए और भगवान को धन्यवाद दे। कामदा एकादशी के दिन आप विशेष मंत्रों का जाप अवश्य करें। आप vishnu जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप कर सकते हैं। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण हो जाएगी। कामदा एकादशी के दिन अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए एक विशेष उपाय कर सकते हैं। आप तुलसी में जब जल अर्पित करेंगे तब एक लोटे में जल लेकर उसमें एक चुटकी हल्दी, थोड़ी सी मिश्री और एक चुटकी अक्षत डालकर ही अर्पित करें और शाम के समय तुलसी के समक्ष घी का दीपक जरूर जलाएं। इस दीपक में एक सिक्का रख दें और बाद में इस सिक्के को उठाकर संभाल कर रखें।
तुलसी को विष्णुप्रिया भी कहते हैं, इसलिए देवता जब जागते हैं तो सबसे पहली प्रार्थना तुलसी की ही सुनते हैं। वैसे ये सिक्का आप रोज के दीपक में भी डालकर दीपक जला सकते हैं। ऐसा करने से सिक्का सिद्ध हो जाएगा। फिर जब भी किसी महत्वपूर्ण काम से आप घर से बाहर निकलते हैं तो इस सिक्के को साथ में रखकर निकले, आपको कार्यों में सिद्धि अवश्य ही मिलेगी। इस दिन दीपक का प्रयोग अवश्य ही करें। एक दीपक घर के मुख्य द्वार पर अंदर की तरफ से, एक दीपक तुलसी के नीचे, एक दीपक अपने घर के पूजा स्थान पर एकादशी के दिन अवश्य जलाए। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। कामदा एकादशी पर आप स्वस्तिक के ये उपाय अवश्य करें। कमेंट में जय श्री हरि vishnu और जय मां lakshmi अवश्य लिखे। वीडियो को अपने परिवार के साथ शेयर करना न भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।